नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Sunil Autocar में। सो आज हम लोग बात करेंगे Maruti Swift के बारे में, जो है अपने segment की टॉप सेलिंग Hatchback कार। तो आज इसी को डिटेल में कवर करेंगे और साथ ही में बात करेंगे इस कार की प्राइसिंग की एंड फीचर्स के बारे में। तो अगर आप भी कोई ऐसी कार सर्च कर रहे हैं जिसमें आपको माइलेज अच्छा खासा मिल जाए, इसी के साथ बड़े से स्पोर्टी लुक्स, तो आप जा सकते हैं इस कार के साथ। प्राइस रेंज इसकी स्टार्ट हो जाएगी पाँच लाख निन्यानवे हज़ार से, टॉप मॉडल में जाता है नाइन लाख प्लस तक ऑन रोड लखनऊ। आपको इसमें पेट्रोल एंड सीएनजी दोनों इंजन ऑप्शन दिए जाएंगे। पेट्रोल में आपको यहाँ पे ऑटोमेटिक का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है इस कार में। वेरिएंट्स वही पहले की तरह आपको चार दिए जाएंगे, इसका base L X I, then V X I, Z X I and Z X I plus. Top में जाएंगे तो वहाँ पे आपको फीचर्स भी और भी ज़्यादा देखने को मिल जाएंगे। कलर ऑप्शन ये आपका ग्रे देख रहे हैं, ग्रे के अलावा आपको इसमें white, red, blue, silver, orange and black जैसे आपको ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं इस बढ़िया सी Hatchback कार के साथ। तो अभी चलेंगे इस कार की फ्रंट प्रोफाइल की तरफ एंड भाई अपने segment की टॉप सेलिंग के साथ साथ बड़े टॉप लेवल का यहाँ पे माइलेज देखने को मिल जाएगा इस कार में। फ्रंट से एकदम बढ़िया स्पोर्टी से लुक्स आपको मिलते हैं एंड टॉप में जाएंगे ना तो आपको प्रोजेक्टर्स वगैरह भी देखने को मिल जाएंगे। सबसे पहले ग्रिल में आएंगे तो यहाँ पे दिया गया सुजुकी का लोगो, एक आपको यहाँ पे स्लाइड मिलती है क्रोम की, बाकी ब्लैक फिनिश में इसकी पूरी फ्रंट ग्रिल। हेडलैम्प्स आपको यहाँ पे दिए गए हैलोजन बेस एंड इसी में साइड में यहाँ पे देखेंगे इंडिकेटर्स की प्लेसमेंट। टॉप में जाएंगे तो प्रोजेक्टर्स वगैरह का भी ऑप्शन रहेगा। फॉग लैम्प्स वगैरह आपको नहीं मिलेंगे इस VXi variant के साथ। यहाँ पे देखेंगे तो टोइंग का ऑप्शन इसके फ्रंट बम्पर में, बाकी नीचे किस तरह रहेगी इसके लोअर ग्रिल। यहाँ पे बढ़िया सा इंजन गार्ड वगैरह भी देखने को मिलता है। ये इसका पूरा front engine suspension setup and ground clearance की बात कर ले तो आपको एक सौ तिरसठ मिलीमीटर का ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है इस कार के साथ। ऊपर आएंगे तो यहाँ पे इसका डुअल वाइपर एंड वॉशर, इस तरह यहाँ पे plain roof and side profile की तरफ आइए चलते हैं तो साइड से भी यहाँ पे काफ़ी बड़े से आपको लुक्स मिल जाएंगे। हालांकि यहाँ पे VXi variant है ना तो आपको alloys and projector headlight, touch infotainment, reverse parking camera, ये काफ़ी सारे फीचर्स नहीं मिलेंगे, तो इसके लिए आप अपग्रेड कर सकते हैं या एज एसेसरीज में ये सारी चीज़ें आप इंक्लूड करा सकते हैं। बाकी साइड प्रोफाइल तो काफ़ी अच्छे से यहाँ पे आपको देखने को मिली जा रही है। वारंटी की बात करें तो आपको Maruti इसमें देते हैं दो साल चालीस हज़ार किलोमीटर की वारंटी इस कार के साथ, जिसको आप एक्सटेंड करा सकते हैं आगे भी पाँच साल के लिए भी। एंड यहाँ पे देखेंगे तो आपको आई मीन इस वेरिएंट के साथ चौदह इंच के स्टील रिम, अगर आप चाहें ना तो ये वाले अलॉयस ले सकते हैं। अट्ठाईस हज़ार के समथिंग प्राइस है, चारों अलॉयस आपको मिल जाएंगे बढ़िया से डायमंड कट। तो आइए देखते हैं स्टॉक में क्या साइज आपको मिलेगा टायर साइज का। तो यहाँ पे व्हील कवर तो आपको दिया जा रहा है, टायर प्रोफाइल एक सौ पैंसठ बड़े अस्सी और चौदह इंच के यहाँ पे रखे गए हैं, इतना कुछ यहाँ पे ट्रेवल रहता है। Then उसके बाद ऊपर आएंगे तो ये रहे इसके O R B M outside mirror जो रहेंगे सेम बॉडी कलर। एंड इसी में देखेंगे तो आपको यहाँ पे इंडिकेटर्स की प्लेसमेंट देखने को मिलती है। इलेक्ट्रिक एडजस्टेबल रहेंगे, मैनुअली फोल्डेबल। ए पिलर ये बढ़िया सा यहाँ पे ब्लैक फिनिश में रखा गया जिसकी वजह से थोड़ा स्पोर्टी सा फील आएगा। हैंडल्स यहाँ पे रहेंगे सेम बॉडी कलर। डैशबोर्ड का व्यू आपको दिखाते हैं। यहाँ पे बढ़िया सा पूरा ब्लैक कलर का इंटीरियर, स्टीयरिंग माउंट कंट्रोल्स वगैरह, ऑडियो सिस्टम, ये सारी चीज़ें। सीट्स भी काफ़ी अच्छी सी रहेंगी यहाँ पे फैब्रिक की। तो अभी अंदर चलेंगे तब आपको दिखाएंगे डिटेल में क्या कुछ रहेगा। पिलर्स भी वाले यहाँ पे ब्लैक फिनिश में रखे गए हैं। यहाँ पे भी मैट ब्लैक फिनिश का पूरा यूज़। एंड ये कॉरिडोर कुछ इस तरह यहाँ पे खुलेगी, इस तरह दिखेगा सेकंड रो का पूरा इसका लेआउट।
अभी आपको बैठ बैठ के दिखाएंगे कितना कुछ स्पेस रहेगा। उससे पहले यहाँ पे देखेंगे इसका फ्यूल का filler 37 litre fuel tank capacity मिल जाती है। सीएनजी लेंगे तो भाई 9 से 10 केजी आएगी। रियर में आपको यहाँ पे ड्रम ब्रेक्स मिलते हैं, आगे फ्रंट में आपको डिस्क ब्रेक्स मिल जाएंगे। और साइड प्रोफाइल से जब आप देखेंगे ना तो भाई कितनी प्यारी सी लगती है हमारी कार। यहाँ पे अगर आप चाहें तो मॉडिफिकेशन करा सकते हैं, ग्राफिक्स वगैरह, तो भाई देखने में बड़े से स्पोर्टी सी लगेगी ये Hatchback कार। बाकी अगर इसके हम लोग डायमेंशन की बात कर ले तो आपको इसमें 3845 मिलीमीटर की लेंथ, 1735 mm की विड्थ एंड 1530 mm की हाइट देखने को मिल जाती है इस कार की। एंड व्हील बेस वही दिया जाता है 2450 मिलीमीटर का। बाकी ग्राउंड क्लियरेंस मैंने आपको बता दिया 163 मिलीमीटर का। ग्रे कलर है काफ़ी प्यारा सा, अभी आपको इसमें न्यू ब्लैक कलर का भी ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो अब आइए चलते इसके बैक प्रोफाइल से देखते हैं क्या कुछ यहाँ पे रहेगा इस कार में। तो ये भाई इसकी बढ़िया सी पूरी बैक प्रोफाइल, रेड कलर भी काफ़ी प्यारा सा लगता है, रेड एंड ब्लैक का इंसर्ट अगर आप देखेंगे तो आइए पहले बैक में देखते हैं। यहाँ पे रहेगा बढ़िया सा सुजुकी का लोगो। इधर देखेंगे तो यहाँ पे Swift की बैजिंग दी गई है, यहाँ पे इसके एलईडी बैकलाइट्स आपको देखने को मिल जाएंगी। बाद में क्रोम या जो भी लगवाना चाहो आप यहाँ पे लगवा सकते हैं। इस वेरिएंट में आपको कोई भी यहाँ पे रियर वाइपर डिफॉगर का ऑप्शन देखने को नहीं मिलता है। ऊपर यहाँ पे हाई माउंट स्टॉप लैम्प, यहाँ पे इसका पावर एंटीना। Then नीचे की तरफ आएंगे तो बम्पर में बड़े से चार आपको यहाँ पे अल्ट्रासोनिक पार्किंग सेंसर्स मिलेंगे। यहाँ पे भाई आपको कोई भी क्रॉस कटिंग नहीं मिलेगी, बहुत सी आपको कार्स में दो ही मिलते हैं। नीचे का इस तरह दिखेगा इसका रियर पूरा सस्पेंशन सेटअप, इधर इसकी एग्जॉस्ट पाइप। तो ये था इसका नीचे का पूरा सेटअप। और अब आपको दिखाएंगे इसका बूट स्पेस। तो उसके लिए खोलते इसके टेलगेट को, देखते क्या कुछ रहेगा यहाँ पे स्पेस। एंड इसके अगर आप सीएनजी वेरिएंट में जाना चाहें तो आपको VXi and ZXi दो वेरिएंट्स में आपको सीएनजी का भी ऑप्शन मिल जाएगा। तो आपको इसमें मिलने वाला है 268 लीटर का बूट स्पेस, 268 लीटर का। बढ़िया से यहाँ पे लगेज एरिया वगैरह रहेगा। इधर यहाँ पे हुक वगैरह भी दिया गया जहाँ पे अपनी थैली पन्नी वगैरह टांग सकते हैं। और अगर इसके हम लोग स्पेयर व्हील की बात करें तो नीचे यहाँ पे स्पेयर व्हील देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे पार्सल ट्रे वगैरह आप देख सकते हैं। तो ये था इस कार का पूरा बूट स्पेस। अगर आप इसके सेडान सेगमेंट में जाना चाह रहे हो तो आप Maruti डिजायर में जा सकते हैं, जहाँ पे और भी बढ़िया से आपको लुक्स मिल जाएंगे इस कार में। ये थी इसकी पूरी बैक प्रोफाइल। एंड अब बात करें अगर इस कार के हम लोग कॉम्पिटिशन के बारे में, तो इसका सीधा कॉम्पिटिशन होता है Hyundai Nios and Tata Tiago जैसी कारों से। लेकिन भाई इसका भी क्या कहना है, बढ़िया स्पोर्टी से लुक्स एंड अभी आपको बढ़िया सा लेटेस्ट यहाँ पे 2023 वाले फीचर्स भी मिल जाते हैं, जिसकी ट्रैक्शन, ईएसपी जैसे यहाँ पे फीचर्स वगैरह एड ऑन किए जा चुके हैं इस न्यू 2023 Maruti Swift में। तो यहाँ से एक बार आपको दिखाते हैं इसका पूरा डोर हैंडल वगैरह देख लीजिए, बॉडी कलर एंड यहाँ पे किस तरह रहेगी रिमोट सेंटर लॉकिंग की, जहाँ पे लॉक अनलॉक के बटन मिल जाते हैं, पीछे सुजुकी का लोगो। एंड डोर पैनल देखेंगे तो यहाँ पे all black door panel and इसमें यहाँ पे रहेंगे चारों पावर विंडो के कंट्रोल्स, लॉक अनलॉक के बटन्स एंड ओआरबी में एडजस्टमेंट के कंट्रोल्स, ऊपर डोर ओपनर, यहाँ पे स्पीकर्स वगैरह दिया गया, बॉटल होल्डर का स्पेस, इस तरह पूरा डैशबोर्ड का व्यू। और यहाँ पे सीट्स देखेंगे तो यहाँ पे फैब्रिक की आपको मिलने वाली हैं। बाकी डैशबोर्ड वगैरह इस Swift VXi variant का पूरा ब्लैक रहता है, डोर पैनल भी उसी तरह। अब आपको दिखाते हैं डिजायर VXi variant का पूरा अंदर का Interior and डैशबोर्ड। तो यहाँ पे काफ़ी बड़े से आपको डुअल टोन में दिया गया है। बाकी यहाँ पे देखेंगे वुडन फिनिश, डोर पैनल भी रहती है डुअल टोन में, तो काफ़ी कुछ आपको अंतर देखने को मिलेगा इन दोनों के कार्स के बीच में। टर्निंग रेडियस आपको मिलेगा 4.8 मीटर का इस कार का। एंड इसी के साथ अभी आपको इसमें ट्रैक्शन, ईएसपी वाले फीचर्स भी देखने को मिल जाएंगे। बाकी लुक्स तो आपको बेहतरीन से मिल ही जा रही है इस स्पोर्टी से, जितना मॉडिफिकेशन कराएंगे ना उतनी भाई निखर के आ जाएगी ये हमारी Maruti Swift. माइलेज किंग तो वही अपने सेगमेंट की है हमारी कार। अब चलेंगे इसके सेकंड वाली रो पे। ऊपर से वाली डोर पैनल यहाँ पे खुलती है डोर, और डोर पैनल यहाँ पे देखेंगे पूरा ब्लैक फिनिश में रखा गया है। यहाँ पे क्रोम फिनिश में इसका डोर ओपनर।
नीचे यहाँ पे देगा इसका पावर विंडो का कंट्रोल, यहाँ पे स्पीकर्स, बॉटल होल्डर इनकी डोर्स में देखने को मिल जाएगा। इस तरह पर पूरा लेआउट रहता है इनकी सीट्स का। ये इसकी सीट बेल्ट। तो अभी ये बैठ के देखते हैं कैसा क्या स्पेस रहेगा। डैशबोर्ड का बढ़िया सा view, audio system, steering mount control, ये सारी चीज़ें। यहाँ पे कोई भी रेयर इवेंट्स नहीं रहेंगे। बॉटल होल्डर आपको यहाँ पे दिया जा रहा है। लेग रूम, नी रूम वगैरह देख सकते हैं, इस कार के हिसाब से ठीक ठाक है। इधर का डोर पैनल, यहाँ पे ग्रैब हैंडल, पीछे पार्सल ट्रे, यहाँ पे भी आप कुछ भी छोटा मोटा सामान रख सकते हैं। हेडरेस्ट हालांकि आपको इसमें फिक्स ही देखने को मिलेंगे इस VXi वेरिएंट के साथ। पीछे का व्यू पूरा इस तरह है, सीट बेल्ट वगैरह इधर, ये सीट चाहे तो आप पूरी फोल्ड भी कर सकते हैं, उसका ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो इधर इसका पूरा सेकंड रो का सिटिंग अरेंजमेंट। अभी निकलेंगे कार के बाहर, तो उससे पहले पे डोर्स में देखेंगे चाइल्ड लॉक्स वगैरह एंड अभी चलेंगे ड्राइवर साइड की तरफ। हैंडल्स यहाँ पे सेम बॉडी कलर रहते हैं, रिमोट सेंटर लॉकिंग की। और लास्ट में बात करेंगे हम लोग इस कार के engine spec, pricing and features के बारे में। तो डैशबोर्ड वगैरह आपने पहले ही देख लिया था। सीट्स यहाँ पर रहती है फैब्रिक की, जिसमें आपको हाइट एडजस्टमेंट, सीट रिक्लाइन दोनों ही ऑप्शन दिए जाएंगे। यहाँ पे इसका fuel lid opener, manual transmission के एबीसी पैडल्स, बोनेट को आगे को खोलेंगे तो उसका लीवर यहाँ पे दिया गया है। ट्रैक्शन कंट्रोल यहाँ पे एड ऑन हो चुका है, ट्रैक्शन ईएसपी जैसे फीचर्स एंड हेडलैम्प लेवलर। और अभी लगाते हैं की को, फिर बढ़ेंगे कार के अंदर। तो अभी सबसे पहले यहाँ पे करेंगे इसके डोर पैनल को बंद, देना आपको दिखाएंगे इसका dashboard and instrument cluster. Cluster जब ऑन करेंगे ना, देखिए भाई कितना बड़ा स्पोर्टी सा लग रहा है इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, देखने में एकदम बड़े स्पोर्टी सा फील देगा। इधर दिखेगा आपको बड़े सा आरपीएम मीटर एंड इसी में काफ़ी सारी चेक लाइट्स, इधर स्पीडोमीटर 220 की मार्किंग, बीच में एमआईडी स्क्रीन एंड इसमें आपको जो भी देखना हो जैसे कि रेंज वगैरह, माइलेज, ओडोमीटर, ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको इसमें डिस्प्ले हो जाएंगी। बाकी टाइम वगैरह भी देख सकते हैं, जो भी इन्फॉर्मेशन देखना है आपको यहाँ पे इसमें एमआईडी स्क्रीन में देखने को मिल जाएगी। इधर वाइपर्स के कंट्रोल्स, इधर हेडलैम्प्स के कंट्रोल्स, देन स्टीयरिंग में आएंगे, यहाँ पे बड़े से सुजुकी का लोगो, सराउंडिंग यहाँ पे पूरा क्रोम का यूज़, इधर यहाँ पे ऑडियो सिस्टम के मोड्स वगैरह एंड यहाँ पे जाएंगे ना तो टेलीफोनिक एंड ब्लूटूथ वाले कंट्रोल्स मिल जाएंगे। यहाँ पे कोई भी रैप नहीं रहेगा स्टीयरिंग में। और स्टीयरिंग एडजस्टमेंट में यहाँ पे आपको उसमें टिल्ट का ऑप्शन मिलेगा जिसको आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। सो इसके बाद आते हैं अब इसके सेंटर कंसोल की तरफ। तो ये रहने वाला पूरा इस तरह। सबसे पहले आप देखेंगे एसी वेंट्स बढ़िया से दिए गए रिंग शेप में, यहाँ पे हैजल लाइट का स्विच और ऑडियो सिस्टम कुछ इस तरह पे देखने को मिलेगा। टच रिस्पॉन्स वाले बटन्स आपको मिल जाते हैं। एंड्रॉइड वाला आपको मिलेगा इसके अपर वेंट में बड़ा सा इंफोटेनमेंट जो एंड्रॉइड और एप्पल कारप्ले का सपोर्टेड रहेगा, बट आपको इसमें यूएसबी, ऑक्स, ब्लूटूथ जैसी कनेक्टिविटी देखने को मिल जाएगी। यहाँ पे आएंगे तो मैनुअल एसी के सारे कंट्रोल्स दिए गए हैं। यहाँ पे देखेंगे तो बारह वोल्ट का चार्जिंग आउटलेट, यहाँ पे यूएसबी एंड ऑक्स का पोर्ट, दो ग्लास होल्डर्स, ये रहा इसका five speed manual gear box. यहाँ पे देखेंगे सिल्वर फिनिश, हैंड ब्रेक, इधर बॉटल होल्डर पीछे की तरफ। यहाँ पे बड़े से ग्रे फिनिश आपको दी जा रही है एंड डिज़ाइन में वुडन फिनिश रहती है। यहाँ पे क्लब बॉक्स में इतना कुछ इस पर जहाँ पे अपने डॉक्यूमेंट्स वगैरह रख सकते हैं। डुअल एयरबैग स्टैंडर्ड फीचर है जो आपको देखने को मिलेगा इस कार में। ऊपर आएंगे तो इसका एडजस्टेबल I R V M, यहाँ पे जाएंगे तो इसकी लाइट, यहाँ पे माइक वगैरह दिया गया है। सनवाइजर में इधर आपको बड़े सा वैनिटी मिरर भी देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे इसका ग्रैब हैंडल, और यहाँ पे सनवाइजर में देखेंगे तो आपको सिर्फ टिकट होल्डर दिया गया है। बाकी पीछे के केबिन आपने पे देख लिया बैठ के कितना कुछ आपको स्पेस मिलता है सेकंड वाली रो पे। तो ये था इसके VXi variant का पूरा पे डैशबोर्ड एंड इंटीरियर। बाकी अपग्रेड करेंगे ना तो आपको touch infotainment, projector headlamps, alloys और कीलेस एंट्री जैसे फीचर्स वहाँ पे एड ऑन हो जाएंगे जैसे आप अपग्रेड करेंगे अपर वेरिएंट्स में। तो अभी निकलते कार के बाहर, फिर हम लोग बात करेंगे इसके engine spec, pricing and features के बारे में। तो ये आप देख रहे हैं इस कार का बड़े सा 1.2 लीटर के series dual jet petrol engine option, जिसमें आपको 88 bhp की पावर, 113 न्यूटन मीटर का टॉर्क, समथिंग विद तेईस केएमपीएल का माइलेज मिल जाता है इस कार में। जैसे आप सीएनजी में जाएंगे तो इंजन सेम रहता है, वहाँ पे आपको पावर थोड़ी कम मिलेगी, उसमें मिलती है 76 bhp की पावर, 98 न्यूटन मीटर का टॉर्क, समथिंग विद 30 का माइलेज मिल जाएगा सीएनजी वेरिएंट के साथ। और अब बात करें अगर इस VXi petrol variant की प्राइसिंग की, तो आपको पड़ेगा छह लाख नब्बे हज़ार एक शोरूम एंड सात लाख पचासी हज़ार के आसपास जाएगा ऑन रोड Lucknow. सीएनजी में जाएंगे तो वही समथिंग आपको पड़ेगा आठ लाख नब्बे हज़ार के आसपास इसका सीएनजी वेरिएंट। सेफ्टी फीचर्स में आपको ABS with EBD, dual airbag, traction control, ESP, remote central locking key, power door lock, child safety lock, engine immobiliser, seat belt warning, speed alert system जैसे काफी सारे फीचर्स मिल जाते हैं इस कार में। तो ये था आज का हमारा वीडियो। वीडियो को पसंद है तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। तब तक के लिए थैंक यू सो मच।